जय हिंद दोस्तों, क्लास स्टार्ट करने से पहले मैं आपको कुछ बता देता हूँ। यदि आप भारत के किसी भी यूनिवर्सिटी से हैं और आपका सब्जेक्ट है को करिकुलर कोर्स के अंदर जो आपका सब्जेक्ट है analytic ability and digital awareness का, तो आप इस क्लास को अटेंड कर सकते हैं। ठीक है, B A B S C B com किसी भी सेमेस्टर के वन से लेकर के सिक्स सेमेस्टर सभी सेमेस्टर के स्टूडेंट इस क्लास को कवर सक, कर सकते हैं। ठीक है, क्लास स्टार्ट करने से पहले कुछ और मैं आपको बता देता हूँ। ये जो पेपर है दोस्तों, इसका एग्जाम दो फरवरी को हुआ है और ये पेपर है दोस्तों ccsu का, कहाँ है, ccsu कॉलेज का है। और जो आगामी एग्ज़ाम होने वाले हैं, ठीक है, भारत के सभी यूनिवर्सिटी में, जैसे कानपुर यूनिवर्सिटी हो गया, JNCU है, ठीक है, JNCU है, इन सभी के कॉलेज में अभी आगामी परीक्षाएं बाकी हैं। डिजिटल एबिलिटी, ठीक है, analytic ability and digital digital awareness का, तो इस क्लास को आप लोग बहुत अच्छे तरीके से अटेंड करिएगा। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। इसमें देखते हैं पहला प्रश्न आपका क्या पूछा है। देखिए पहला प्रश्न आपका इसमें पूछा है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा कंप्यूटर का मूल कार्य है? तो इनपुट, स्टोरेज और प्रोसेसिंग, ये सभी कंप्यूटर के मूल कार्य होते हैं। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा आपका। अगला प्रश्न देखेंगे आपको क्या पूछा है। देखिए इसमें जितने भी प्रश्न पूछे हैं ना, ये सब प्रश्न कहीं ना कहीं आपके एग्जाम में पूछ चुका है। ठीक है, कहीं ये ग्रुप डी से प्रश्न पूछा है। ठीक है, 2015 में जो एग्ज़ाम हुआ है उससे भी 2017 के एग्ज़ाम हुए हैं। ठीक है, बहुत पुराने पुराने इसमें जो जितने भी कंप्यूटर के प्रश्न हैं सभी एग्ज़ाम में कहीं ना कहीं पूछे जा चुके हैं। तो यदि आप कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो, तो भी आपके लिए क्लास रामबाण है। ठीक है, बहुत अच्छी तरीके से इस क्लास को बहुत ध्यानपूर्वक तरीके से देखेंगे। ठीक है, दूसरा प्रश्न इसमें क्या पूछा था आपका, निम्नलिखित में से कौन सा कंप्यूटर का एक घटक नहीं है? A L U, arithmetic logic unit, C P U होता है, ठीक है, मेमोरी भी होता है, कागज़ हमारा नहीं होता है भैया। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, कंप्यूटर का एक घटक नहीं है कागज़। चलिए अगला प्रश्न आपका देखते हैं। प्रश्न नंबर तीन आपका क्या पूछा है। देखिए प्रश्न नंबर तीन आपका पूछा है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा कथन कंप्यूटर के बारे में सही है? तो इसमें दोस्तों कंप्यूटर केवल सॉफ्टवेयर से बना होता है, यह नहीं सही है। कंप्यूटर स्वयं सारी जानकारियां व्यवस्थित कर सकता है, बिल्कुल नहीं कर सकता है। ठीक है, कंप्यूटर केवल हार्डवेयर से बना होता है, नहीं, सॉफ्टवेयर भी यूज होता है। ऑप्शन नंबर डी इसमें क्या दिया है, यह एक इलेक्ट्रॉनिक उपकरण है जो डेटा को संग्रहित, पुनः प्राप्त और संसाधित करता है, बिल्कुल सही है। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा आपका। अगला प्रश्न देखेंगे आपका क्या पूछा है इसमें। प्रश्न नंबर चार आपका पूछा है, निम्नलिखित में से कौन सा कंप्यूटर के हार्डवेयर का एक भाग नहीं है? हार्डवेयर का मतलब होता है दोस्तों जिसे हम छू सकते हैं, ठीक है, वो हार्डवेयर होता है। जिसे हम छू नहीं सकते हैं, केवल देख सकते हैं, वो सॉफ्टवेयर होता है। तो मॉनिटर, कीबोर्ड और सीपीयू को हम छू सकते हैं। माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस क्या है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होता है, इसे हम छू नहीं सकते हैं। ठीक है, तो कंप्यूटर के हार्डवेयर का भाग नहीं है माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस।
चलिए अगला प्रश्न आपका देखते हैं क्या पूछा है। प्रश्न नंबर पाँच पूछा है दोस्तों, प्रोसेस्ड डेटा को डैश के रूप में जाना जाता है। Processed data is known as किसके रूप में जाना जाता है? इंफॉर्मेशन के, ठीक है, यानी सूचना के रूप में जाना जाता है। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा आपका। अगला प्रश्न देखेंगे आपका क्या पूछा है। प्रश्न नंबर छः पूछा है दोस्तों, एक कंप्यूटर में सभी अंकगणितीय तथा तार्किक परिचालन डैश द्वारा किए जाते हैं। तो अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट यानी ए एल यू के द्वारा किया जाता है भैया, ठीक है। छठे का ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट है। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे हमारा क्या है। प्रश्न नंबर सात इसमें आपका पूछा है, इनमें से कौन सा हार्डवेयर अवयव नहीं है? ठीक है, इनमें से कौन सा हार्डवेयर अवयव नहीं है? इनपुट यंत्र, ऑपरेटिंग सिस्टम, सीपीयू, मेमोरी यंत्र, ये सब क्या है? इनमें से इनपुट यंत्र क्या भैया, ये हार्डवेयर अवयव है कि नहीं है बताइए। यह अवयव है, ठीक है। इसमें पूछा क्या है, हार्डवेयर अवयव नहीं है, तो ऑपरेटिंग सिस्टम क्या है, सॉफ्टवेयर अवयव है, ठीक है, हार्डवेयर अवयव नहीं है। तो सातवें का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, ऑपरेटिंग सिस्टम, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न आपका देखते हैं। प्रश्न नंबर आठ आपका क्या पूछा है इसमें। प्रश्न नंबर आठ पूछा है आपका, सॉफ्टवेयर का प्राथमिक उद्देश्य डेटा को डैश में बदलना होता है, ठीक है। The main purpose of software is to convert data in information, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा आपका आठवें का। चलिए अगला प्रश्न आपका देखते हैं। देखिए ये जो प्रश्न है ना आठवां प्रश्न, ये दोस्तों आपका यूपी एसएससी जेई 2015 में पूछा था, ठीक है, फर्स्ट शिफ्ट में क्वेश्चन पूछा था आपका। चलिए ये सभी जो प्रश्न है ना ये किसी ना किसी एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, ठीक है। तो यदि आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो भी आप इस क्लास को बहुत ध्यान से देखिएगा, ठीक है। प्रश्न नंबर नौ आपका पूछा है दोस्तों, निम्नलिखित में से कंप्यूटर की प्रोसेसिंग यूनिट कौन सी है? तो प्रोसेसिंग यूनिट कौन है भैया? सीपीयू क्या है हमारा? सीपीयू प्रोसेसिंग यूनिट है। सीपीयू का फुल फॉर्म क्या होता है? सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, ठीक है। लगभग लगभग नाइन्टी परसेंट हर एग्जाम में पूछ रहा है सीपीयू का फुल फॉर्म, एएलयू का फुल फॉर्म, ठीक है, डॉट डी ओ सी, फिर डॉट कॉम, ठीक है, डॉट इन, डॉट ई यू, ये सभी के बारे में पूछ रहा है। तो अभी आप तक पढ़े नहीं है तो पढ़ लीजिएगा, बाकी कमेंट करिएगा मैं पढ़ा दूंगा। दसवां नंबर इसमें प्रश्न आपका, निम्नलिखित में से कौन से सीपीयू के घटक हैं? सीपीयू के घटक कौन है भैया? तो सीपीयू के घटक कौन है? तो ALU and control unit, ठीक है, अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट होता है और कंट्रोल यूनिट होता है। ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट हो जाएगा इसमें से, ठीक है, दसवें का ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न आपका देखेंगे क्या पूछा है। प्रश्न नंबर ग्यारह आपका पूछा है दोस्तों, निम्नलिखित, ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प शेष तीनों से असंगत है? तो कैश मेमोरी, और इसमें दूसरा क्या है, अर्थमेटिक एवं लॉजिक यूनिट, इंस्ट्रक्शन डिकोडर और कंट्रोल यूनिट, ये तीनों दोस्तों एक हैं, बाकी इनमें से ये असंगत है कैश मेमोरी, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा आपका ग्यारह का। अगला प्रश्न आपका देखेंगे बारह नंबर प्रश्न क्या है, किसी भी कंप्यूटर सिस्टम का मस्तिष्क किसे कहा जाता है? तो सीपीयू को कहा जाता है, ठीक है। बारह का ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा आपका। प्रश्न नंबर तेरह क्या पूछा है आपका, निम्नलिखित में से किस मेमोरी में सीपीयू की सीधी पहुंच एक्सेस होती है? तो देखिए ये सभी क्या है, ये सभी स्टोरेज डिवाइस है, ठीक है, hard disk, magnetic tape, DVD, RAM. लेकिन सबसे क्या पूछा है, सीपीयू की सीधी पहुंच यानी एक्सेस सबसे तेज होकर किस में होती है, रैम में होती है, ठीक है। तेरहवें का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा आपका। अगला प्रश्न देखेंगे, प्रश्न नंबर चौदह क्या पूछा है आपका, देखिए प्रश्न नंबर चौदह पूछा है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सीपीयू मेमोरी में शामिल है? इनमें से पूछ रहा है, चार विकल्प दिया आपका, कौन सा विकल्प सीपीयू मेमोरी में शामिल है? सेकेंडरी मेमोरी ये शामिल नहीं है भैया, केवल स्क्रैच पैड मेमोरी ये भी नहीं है, स्क्रैच पैड मेमोरी और कैश मेमोरी बिल्कुल सही है, ठीक है। चौदहवें का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा आपका। अगला प्रश्न आपका देखेंगे पंद्रह नंबर क्या पूछा है, देखिए प्रश्न नंबर पंद्रह आपका पूछा है, कंप्यूटर की मेमोरी अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट और इनपुट आउटपुट डिवाइस को बताता है कि किसी कार्यक्रम के इंस्ट्रक्शन को कैसे प्रतिक्रिया देनी है, तो कंट्रोल यूनिट के द्वारा, ठीक है। कंट्रोल यूनिट की मेमोरी जो होती है भैया, ये अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट और इनपुट आउटपुट डिवाइस को बताता है कि किसी कार्यक्रम के इंस्ट्रक्शन को कैसे प्रतिक्रिया देनी है, ठीक है। पंद्रह का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा आपका। प्रश्न नंबर सोलह क्या पूछा है आपका, सीपीयू और मेमोरी कंप्यूटर के डैश पर स्थित होते हैं। तो सीपीयू और मेमोरी जो होते हैं भैया, ये कंप्यूटर के मदरबोर्ड पर स्थित होते हैं, ठीक है। सोलह का ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा आपका। अगला प्रश्न देखेंगे आपका क्या है, प्रश्न नंबर सत्रह आपका पूछा है, कंप्यूटर का आविष्कार किसने किया? ये लगभग हंड्रेड परसेंट दोस्तों हर एग्जाम में पूछ रहा है, ठीक है। लगभग लगभग जितने भी कॉलेज हुए हैं, जितने भी पेपर मैंने कराए हैं दोस्तों, ये सभी कॉलेज में, ठीक है, पूछ रहा है कि कंप्यूटर का आविष्कार किसने किया है, चार्ल्स बैबेज ने। ये प्रश्न आपको देखने को जरूर मिलेंगे दोस्तों। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है, और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट का लिंक है, ठीक है। मैंने बहुत सारे पेपर कराए हैं, तो वहाँ से जा कर के आप प्लेलिस्ट से और भी क्लास देख लीजिएगा, ठीक है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सभी प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, सभी क्लास हैं उसमें, सभी क्लासों को अटेंड कर लीजिएगा, ठीक है। प्रीवियस ईयर पेपर है, और दूसरे कॉलेज के भी हुए हुए हैं, इसी साल एग्जाम हुआ है, ठीक है, उसको भी देख लीजिएगा। चलिए अगला प्रश्न आपका देखेंगे, अठारहवां नंबर प्रश्न क्या है, निम्नलिखित में से कौन पोर्टेबल तथा ढोने में आसान होता है? तो पोर्टेबल और ढोने में जो आसान होता है, कहीं पर भी ले जाने में लैपटॉप होता है, ठीक है, सुगमता से हम कहीं भी ले जा सकते हैं लैपटॉप को, बैग में रख करके, हाथ में ले करके, ठीक है। ये भी लगभग लगभग हर हंड्रेड परसेंट हर एग्जाम में पूछ रहा है, लगभग लगभग हंड्रेड परसेंट, ठीक है, हर एग्जाम में पूछ रहा है, इस पॉइंट को याद रखेंगे। चलिए अगला प्रश्न आपका देखेंगे क्या है, प्रश्न नंबर उन्नीस है, निम्नलिखित में से किसमें इनपुट डिवाइस शामिल है? इनपुट डिवाइस पूछ रहा है भैया, तो कीबोर्ड और माउस दोनों में होता है, तो हमारा ऑप्शन नंबर सी ज़्यादा बेटर है, ठीक है, कीबोर्ड और माउस। प्रश्न नंबर बीस आपका इसमें पूछा है दोस्तों, कंप्यूटर को निर्देश डैश द्वारा दिए जाते हैं। तो कंप्यूटर को निर्देश इनपुट यूनिट के द्वारा दिए जाते हैं। कहीं कहीं आपके एग्जाम में दोस्तों इनपुट डिवाइस लिख करके भी दे देगा, तो इस पॉइंट को याद रखिएगा, चाहे इनपुट डिवाइस लिख करके दे चाहे इनपुट यूनिट लिख करके दे, दोनों एक ही होता है। हमारा ऑप्शन नंबर ए ही सही होगा, ठीक है, इनपुट डिवाइस देगा चाहे इनपुट यूनिट देगा, तो याद रखिएगा इनपुट यूनिट इनपुट डिवाइस, ठीक है। कंप्यूटर को निर्देश इनपुट यूनिट या इनपुट डिवाइस द्वारा दिए जाते हैं। बीस का ऑप्शन नंबर एक करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर इक्कीस देखेंगे, इसमें क्या है, निम्नलिखित में से कौन माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में कैरेक्टर फॉर्मेटिंग विकल्प नहीं है? तो इंडेंटेशन, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है आपका इक्कीस का। अगला प्रश्न देखेंगे आपका क्या है, देखिए प्रश्न नंबर बाईस आपका पूछा है, एम एस वर्ड में यदि आप एक टेबल में टैब को प्रेस करते हैं, ठीक है, तो कर्सर आपको डैश में ले जाता है। तो कर्सर हमको भैया नेक्स्ट कॉलम में ले जाता है। कहीं कहीं देखिए आपके जो एग्जाम हो रहे हैं, और देखिए जो ऑप्शन नंबर डी है ना नेक्स्ट कॉलम, इसमें कभी कभी आपका N E X T next क्या है, नेक्स्ट सेल देगा, ठीक है, नेक्स्ट सेल लिख करके भी दे सकता है, तो दोनों याद रखिएगा, ठीक है, नेक्स्ट कॉलम या नेक्स्ट सेल दोनों में से कोई एक लिख करके देता है, तो दोनों को याद रखिए आप। बाईस का ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। प्रश्न नंबर तेईस आपका क्या पूछा है, प्रश्न नंबर तेईस इसमें पूछा है, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में टैब स्टॉप मार, मार्कर को हटाया जा सकता है। जो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड होता है इसमें टैब स्टॉप मार्कर को हटाया जा सकता है, किसके द्वारा हटाया जा सकता है भैया? तो कर्सर को टैब स्टॉप पर रखते हुए इंटर कुंजी को दबाकर, ठीक है, तेईस का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है।
प्रश्न नंबर चौबीस आपका पूछा है दोस्तों, एम एस वर्ड का प्रयोग मूलतः डैश के लिए किया जाता है। तो एम एस वर्ड का प्रयोग जो होता है भैया, यह मूलतः विभिन्न प्रलेख तैयार करने के लिए होता है, ठीक है। चौबीस का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा आपका, ठीक है। चलिए, कभी-कभी क्या होता है आपका, जो यहाँ लिखा है ना प्रिपेयरिंग द वेरियस डॉक्यूमेंट, यहाँ पर कभी-कभी क्रिएट डॉक्यूमेंट लिख करके देता है। क्या लिख करके देता है? C R E A T E, ठीक है, क्रिएट डॉक्यूमेंट लिख करके देगा, तो कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है। मैंने दोनों आपको बता दिया, उम्मीद है आपका गलत नहीं होगा उत्तर, ठीक है। एम एस वर्ड का जो प्रयोग होता है मूलतः क्रिएट डॉक्यूमेंट या फिर प्रिपेयरिंग द वेरियस डॉक्यूमेंट के द्वारा किया जाता है, ठीक है। चौबीस का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा आपका। प्रश्न नंबर पच्चीस आपका क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा फॉन्ट संस सेरिफ है? तो एरियल है भैया, ठीक है। पच्चीस का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा आपका। ये जो एग्जाम पूछा है ना, ये जो एग्जाम हुआ था आपका अठारह जून दो हज़ार बाईस को हुआ था। कहाँ पर हुआ था? राजस्थान में, ठीक है। आर बी सी आई ऑफिशियल जो सेकंड पेपर हुआ था इसका, उसका ये पेपर है, ठीक है। उसमें यह पेपर में, उस पेपर के एग्जाम में यह प्रश्न आपका पूछा था। चलिए देखिए, जो भी इसमें सारे प्रश्न कहीं ना कहीं एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, ठीक है। बहुत ध्यान से देखिएगा, हो सकता है आपका तैयारी कर रहे हो किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की, उसमें भी पूछ सकता है। छब्बीसवां नंबर प्रश्न है, एम एस वर्ड डॉक्यूमेंट के अंत तक जाने के लिए किस कीबोर्ड शॉर्टकट की का उपयोग किया जाता है? तो कंट्रोल प्लस एंड का, ठीक है। छब्बीस का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है आपका। अगला प्रश्न देखेंगे क्या है, प्रश्न नंबर सत्ताईस आपका दोस्तों इसमें पूछा है, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड एक उदाहरण है। तो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड जो होता है भैया एक सबसे एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होता है, ठीक है। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड क्या है? एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। सत्ताईस का ऑप्शन नंबर एक करेक्ट है आपका। देखिए अभी बहुत ही इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट ये प्रश्न है दोस्तों, ठीक है, याद रखिएगा कई सारे प्रश्न आपके एग्जाम में आएंगे, बहुत ध्यानपूर्वक देखते चलिए क्लास को, और ये आपकी जिम्मेदारी है इस क्लास को ज़रूर शेयर करिएगा अपने दोस्तों के साथ, ठीक है। जो भी कॉम्पिटिटिव की एग्जाम की तैयारी कर रहे हो या फिर जो आपका एग्जाम हो रहा है को करिकुलर कोर्स के अंदर, ठीक है, तो ज़रूर शेयर करिएगा इस क्लास को। चलिए अट्ठाईस नंबर प्रश्न क्या है, शीर्षक यानी टाइटल केस के मामले में क्या करता है भैया? तो इस केस के मामले में वाक्य की शुरुआत में प्रत्येक शब्द को कैपिटल किया जाता है, ठीक है। अट्ठाईस का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है आपका। अगला प्रश्न देखेंगे आपका क्या है, प्रश्न नंबर उनतीस आपका पूछा है दोस्तों, mail merge is a component of, यानी जो मेल मर्ज का घटक है इनमें से पूछा है, तो एम एस वर्ड होता है भैया, ठीक है। ऑप्शन नंबर एक करेक्ट है, एम एस वर्ड, उनतीस का ऑप्शन नंबर एक करेक्ट है।
प्रश्न नंबर तीस आपका पूछा है दोस्तों, निम्नलिखित विकल्पों में से कौन माइक्रोसॉफ्ट वर्ड फाइल का एक भाग है? माइक्रोसॉफ्ट वर्ड का, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड फाइल का एक भाग है दोस्तों, तो ऑप्शन नंबर बी है डी ओ सी एक्स, ठीक है, D O C X. Which of the following alternatives is an extension of Microsoft Word file D O C X, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। प्रश्न नंबर इकतीस देखेंगे आपका क्या पूछा है, मल्टीमीडिया सॉफ्टवेयर सामान्यतः को सम्मिलित नहीं करते हैं। Multimedia software usually do not incorporate, किसे नहीं करते हैं भैया? तो वर्ड डॉक्यूमेंट को, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है आपका। अगला प्रश्न देखेंगे आपका क्या पूछा है, प्रश्न नंबर बत्तीस पूछा है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा वर्ड प्रोसेसर में पैराग्राफ फॉर्मेटिंग में शामिल है? तो दोस्तों जो पंक्ति अंतराल होता है, लाइन स्पेसिंग जिसे बोलते हैं, ठीक है, पंक्ति अंतराल, ठीक है, लाइन स्पेसिंग बत्तीस का ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है, ठीक है। वर्ड प्रोसेसर में पैराग्राफ फॉर्मेटिंग में लाइन स्पेसिंग शामिल है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है आपका तैंतीस नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी एम एस वर्ड की अंतर्निहित सुविधा नहीं है? तो लाइव स्ट्रीम है भैया, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है आपका। एम एस वर्ड की अंतर्निहित सुविधा नहीं है, यानी जो एम एस वर्ड है इसमें कौन सी सुविधा नहीं है? स्पेल चेक का भी है, शब्दकोश का भी है, ठीक है, अनुवाद का भी होता है, इसमें लाइव स्ट्रीम का नहीं होता है। तैंतीस का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर चौंतीस क्या पूछा है, प्रश्न नंबर चौंतीस है, निम्नलिखित में से कौन सा खंड विच्छेद, ठीक है, सेक्शन, ये क्या लिखा है, सेक्शन ब्रेक टाइप, ठीक है, which of the following is not a section break type, ठीक है दोस्तों, कौन सा खंड विच्छेद का प्रकार नहीं है? दोस्तों जो कॉलम है, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है आपका, कॉलम जो है खंड विच्छेद का एक प्रकार नहीं है, ठीक है, इस पॉइंट को याद रखिएगा। बाकी ओड पेज, नेक्स्ट पेज और इवन पेज होता है। चौंतीस का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है आपका। अगला प्रश्न देखेंगे, पैंतीस नंबर प्रश्न क्या पूछा है, निम्नलिखित में से कौन सी बुनियादी रूप से टेक्स्ट फॉर्मेटिंग की विशेषता नहीं है? Which of the following is not a basic text in formatting feature. दोस्तों ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है, ठीक है, कैपिटलाइज, ठीक है, capitalize, option number C correct है आपका। चलिए अगला प्रश्न आपका देखते हैं, प्रश्न नंबर छत्तीस का पूछा है, एम एस ऑफिस का कौन सा अवयव स्पष्टता नोटपैड जैसा होता है? तो नोटपैड जैसा कौन होता है भैया? एम एस एक्सेल, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है आपका छत्तीस का।
अगला प्रश्न क्या है, कंट्रोल प्लस डी कुंजियाँ दबाने से एम एस वर्ड में डैश डायलॉग बॉक्स आ जाता है। तो कौन सा, देखिए कंट्रोल प्लस डी कुंजियों को दबाने से एम एस वर्ड में कौन सा डायलॉग बॉक्स खुलकर आता है भैया? तो फॉन्ट खुलकर आता है, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है आपका। अगला प्रश्न देखेंगे आपका क्या है, प्रश्न नंबर अड़तीस इसमें पूछा है, कॉपी किए गए टेक्स्ट को पेस्ट करने के लिए प्रयुक्त शॉर्टकट कुंजी की कौन सी है? तो देखिए क्या पूछा है, कॉपी किए गए टेक्स्ट को, ठीक है, पेस्ट करने के लिए किस शॉर्टकट की का प्रयोग किया जाता है भैया? तो कंट्रोल प्लस भी का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। अड़तीस का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा आपका। प्रश्न नंबर उनतालीस क्या पूछा है, देखिए प्रश्न नंबर उनतालीस आपका पूछा है, एम एस वर्ड में अपर केस को लोअर केस में और लोअर केस को अपर केस में बदलने के लिए निम्नलिखित किस चेंज केस विकल्प का उपयोग किया जाता है? तो दोस्तों इसका किया जाता है टॉगल केस का, ठीक है, किसका भैया? टॉगल केस का। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा आपका। अगला प्रश्न देखेंगे चालीस नंबर क्या पूछा है, प्रश्न नंबर चालीस आपका पूछा है, एम एस वर्ड का प्रयोग मूलतः डैश के लिए किया जाता है। एम एस वर्ड का जो प्रयोग किया जाता है भैया किसके लिए किया जाता है? तो विभिन्न प्रलेख, ठीक है, शुरू में मैंने आपको बताया है क्रिएट डॉक्यूमेंट, ठीक है, याद रखिएगा विभिन्न प्रलेख तैयार करने के लिए किया जाता है। चालीस का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है आपका। अगला प्रश्न देखेंगे आपका क्या है, ठीक है, इकतालीस नंबर प्रश्न आपका पूछा है इसमें दोस्तों, देखिए इकतालीस नंबर प्रश्न क्या है, इकतालीस नंबर प्रश्न है, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल का निम्नलिखित में से कौन सा फंक्शन चयनित डेटाबेस प्रविष्टियों से अधिकतम मूल्य देता है? तो मैक्स देता है, डीमैक्स जिसे बोलते हैं, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा आपका इकतालीस का, ठीक है। माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल का निम्नलिखित में से कौन सा फंक्शन चयनित डेटाबेस की प्रविष्टियों से अधिकतम मूल्य देता है? तो डीमैक्स है, ठीक है। चलिए बयालीस नंबर प्रश्न क्या भैया, बयालीस नंबर प्रश्न है, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल को यह भी कहा जाता है, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल को क्या कहा जाता है भैया? माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल को स्प्रेडशीट कहा जाता है। बयालीस का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा आपका। प्रश्न नंबर तिरालीस क्या पूछा है आपका, प्रश्न नंबर तिरालीस पूछा है, स्प्रेडशीट प्रयोग करने का लाभ यह है कि, स्प्रेडशीट जो होता है दोस्तों इसको प्रयोग करने का लाभ क्या होता है? तो गणनाएं स्वतः ही की जा सकती हैं, सही है। डेटा में परिवर्तन होने पर गणनाएं स्वतः ही अद्यतन हो जाती हैं, बिल्कुल सही है भैया। ऑप्शन नंबर सी क्या है, अधिक लचीलापन होता है, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा आपका, उपरोक्त सभी, ठीक है।
चौवालीस नंबर प्रश्न क्या है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा स्प्रेडशीट का एक उदाहरण है? तो जो माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल है भैया, ये क्या है, स्प्रेडशीट का एक उदाहरण है, ठीक है। चौवालीस का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है आपका। चलिए प्रश्न नंबर पैंतालीस देखते हैं आपका क्या पूछा है, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल की कौन सी विशेषताएं यानी फीचर का उपयोग परिभाषित अनुक्रम में दर्ज किए गए डेटा को स्वचालित करने के लिए किया जाता है? तो ऑटोफिल का प्रयोग किया जाता है, ठीक है भैया, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा आपका। प्रश्न नंबर छियालीस आपका क्या पूछा है, छियालीस नंबर प्रश्न आपका है, एक एक्सेल वर्कबुक का एक संग्रह है। तो एक एक्सेल वर्कबुक का जो संग्रह है, ठीक है, क्या है, वर्कशीट एंड चार्ट होता है, ठीक है, वर्कशीट भी होता है और चार्ट भी होता है, लेकिन हमारा बेस्ट ऑप्शन, हमारा बेस्ट आंसर कौन सा होगा, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, वर्कशीट एवं चार्ट। देखिए जब भी आप एग्जाम दे रहे होंगे तो क्या होता है, प्रश्न जो ये प्रश्न पत्र होते हैं बहुत ध्यानपूर्वक पढ़िएगा, ठीक है। कभी कभी लगता है उत्तर वन ही सही है, हालांकि उत्तर डी भी सही हो जाता है, तो बहुत ध्यान से देखिएगा, ठीक है। प्रश्न नंबर सैंतालीस है आपका, जब आप एम एस एक्सेल में स्प्रेडशीट खोलते हैं तो डैश एक्सेल वर्कशीट का नाम प्रदर्शित करता है। टाइटल बार क्या होता है भैया, टाइटल बार एक्सेल वर्कशीट का नाम प्रदर्शित करता है। सैंतालीस का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। चलिए अड़तालीस नंबर प्रश्न देखते हैं क्या पूछा है आपका, एस एम एस एक्सेल में चुनी हुई सेलों में फिल्टर को सुचारू रूप करने हेतु कौन सी शॉर्टकट की का प्रयोग किया जाता है? तो एम एस एक्सेल में चुनी हुई सेलों में फिल्टर को सुचारू रूप करने हेतु, ठीक है, किस की शॉर्ट की का उपयोग किया जाता है, control plus shift plus L, ठीक है, ऑप्शन नंबर एक करेक्ट हो जाएगा आपका। उनचास नंबर प्रश्न क्या पूछा है, निम्नलिखित में से कौन सा बी डी एम एस का उदाहरण नहीं है? तो भैया माइक्रोसॉफ्ट आउटलुक है, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है आपका। देखिए ये भी कि, किसी एग्जाम में पूछा है, मैं भूल गया हूँ, शायद R R B N T P C का जो एग्ज़ाम हुआ था फर्स्ट शिफ्ट में, ठीक है, इसमें ये पूछा था दो हज़ार इक्कीस में, ठीक है, जहाँ तक मुझे उम्मीद है, ठीक है, क्योंकि मैंने इस प्रश्न को एक बार और पढ़ा है, तो ये ऑप्शन नंबर आपका सी करेक्ट है। चलिए दोस्तों इसमें लास्ट प्रश्न है, कंप्यूटर के एक मेनू में डैश लिस्ट की होती है, तो कमांड्स होता है भैया, ठीक है, कंप्यूटर के एक मेनू में कमांड की लिस्ट होती है, इस पॉइंट को याद रखेंगे। पचासवें का बी ऑप्शन करेक्ट है, ठीक है। उम्मीद है दोस्तों आपको जानकारी अच्छी लगी होगी, आपसे बहुत उम्मीद है इस क्लास को शेयर जरूर करेंगे दोस्तों, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।